नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very welcome to all of it session. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आज बात करने आए हैं IOQM के बारे में। देखिए, IOQM अपने आप में एक बहुत ही बेहतरीन सा एडवांटेज है सारे बच्चों के लिए जो अभी इस सेशन को देख रहे हैं। इसीलिए यहां पे लिखा है your unfair advantage, your unfair factor. क्यों ऐसा लिख रहे हैं, क्यों ऐसा कह रहे हैं कि ये अनफेयर फैक्टर है, वो भी बता देते हैं। तो देखिए, आपको कुछ बताएं या ना बताएं उसके पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि IOQM basically mathematics olympiad होता है, जो कि इंडिया का अपना जो गवर्नमेंट ओलंपियाड कह सकते हैं ना, सरकारी लेवल पे भारत सरकार के द्वारा कराया जाने वाला, वो ये इकलौता ओलंपियाड है मैथमेटिक्स के फील्ड में। और सबसे ज्यादा खुशी मुझे इस बात की हो रही है कि इस साल हमने इस ओलंपियाड में फोड़ा है। तो कैसे फोड़ा है, क्या फोड़ा है, वो तो मैं बताऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं जरा आपको बता दूं IOQM होता क्या है। तो देखिए, बेसिकली आप IOQM का मतलब ये समझिए कि IOQM is basically mathematics का ओलंपिक्स। मैथमेटिक्स का ओलंपिक्स का मतलब ये कि यहां पे IOQM में क्या होता है कि आठवीं से लेके ग्यारहवीं तक, एट टू इलेवेंथ, सारे बच्चों के लिए सिर्फ एक क्वेश्चन पेपर होता है, one question paper for all grades. Eighth का अलग, नाइन्थ का अलग, टेंथ अलग, इलेवेंथ अलग, ऐसा नहीं है। सारे बच्चों के लिए सिर्फ एक क्वेश्चन पेपर आता है। और इसमें क्वेश्चन पेपर, अब जैसे जाहिर सी बात है, अगर एक ही सेम क्वेश्चन पेपर है तो एट्थ वाला तो कभी नहीं पास करेगा और इलेवेंथ वाले के लिए एडवांटेज हो जाएगा, क्योंकि इलेवेंथ वाला बोलेगा अरे वाह, उसके लिए तो क्वेश्चन आसान हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें क्या बोला जाता है, ये लोग जब पेपर सेट करते हैं तो इनका क्या कहना होता है कि ये जो एक क्वेश्चन पेपर मैंने सेट किया है, ये मैंने सेवेंथ क्लास के लेवल पे सेट किया है, सेवेंथ ग्रेड, ठीक है, सेवेंथ ग्रेड के लेवल के क्वेश्चन सेट किए गए हैं। और चैलेंज है आठवीं से लेके ग्यारहवीं का कोई भी बच्चा बना दे सवाल, ऐसा चैलेंज टाइप का पेपर ये रहता है। और इसीलिए आठवीं से ग्यारहवीं तक के बच्चों के लिए ये एक ही पेपर होता है। अपने आप का एक लौता ऐसा एग्जामिनेशन है जो सारे ग्रेड वाले बच्चों का सिर्फ सेम पेपर लेता है। आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दूं, इससे पहले IOQM जो ओलंपियाड का पेपर है, इसके पहले प्री आरएमओ होता था। तो प्री आरएमओ जो होता था ना, उसमें भी ऐसा ही था, बस नाम बदल गया है। तो वहां पे भी ऐसा ही होता था कि यार पेपर होता था, उसमें सवाल होते थे और वो सवाल सिर्फ सेवेंथ ग्रेड के होते थे, लेकिन वो चैलेंज रहता था कि यार तुम कोई भी बच्चा बना दो, सेलेक्ट कर लेंगे। सेवेंथ ग्रेड का सवाल होने के बावजूद इलेवेंथ ग्रेड वाले बच्चों को उस सवाल को बनाने में उसके पसीने छूट जाते थे। पता है क्या, आ, ये जो सवाल होते थे ये कहां से होते थे? Simple simple number system, HCF LCM, factor theorem, ऐसी ऐसी चीजें जो आपने शायद पांचवी छठी कक्षा में पढ़ी होगी, लेकिन कभी आप उसमें इतना डीप नहीं गए कि आप सोच पाए कि उससे ऐसे सवाल भी बनते हैं। आपकी जानकारी के लिए थोड़ा और बताऊं कि IOQM का जब बच्चा लेवल क्लियर कर लेता है IOQM, This stands for Indian Olympiad qualifier for mathematics. तो फिर बच्चा आरएमओ जैसा पेपर देता है, रीजनल मैथमेटिकल ओलंपियाड, ठीक है। ये हर स्टेट में होता है, सबके लिए पेपर सेम आता है। फिर से आठवीं से ग्यारहवीं के लिए एक पेपर और बारहवीं के लिए एक अलग पेपर, दो पेपर बनते हैं। सेम आरएमओ में भी ऐसा ही होता है। हर स्टेट से करीबन बीस, मतलब बीस, पच्चीस, पच्चीस बच्चे चुने जाते हैं, पच्चीस से तीस, उसमें कुछ पांच, पच्चीस बच्चे होते हैं, जिसमें से पांच लड़कियां मैंडेटरी होनी रहती है, तो टोटल तीस बच्चे होते हैं। अब आरएमओ इस एग्जामिनेशन का थोड़ा सा पैटर्न समझिए। ये एग्जामिनेशन कैसा होता है पता है? छह सवाल पूछे जाते हैं, six questions, again with a guarantee कि कोई भी सवाल सेवेंथ ग्रेड के सिलेबस से बाहर नहीं पूछेंगे। ये गारंटी होता है, ये लोग लिखते हैं अपना सिलेबस सेवेंथ ग्रेड का मैथमेटिक्स, ठीक है। सेवेंथ ग्रेड का सवाल पूछते हैं, छह सवाल पूछते हैं, तीन घंटे देते हैं, माइंड it again, तीन घंटे देते हैं। इस तीन घंटे में जनरली जो कट ऑफ जाता है वो छह सवाल में से तीन सवाल अगर एक बच्चा कर लेता है तो वो सेलेक्ट हो जाता है। पूरे एक स्टेट की बात कर रहा हूं बेटा मैं, पूरे एक राज्य, हर राज्य में से तीस बच्चे सेलेक्ट होते हैं। तो आप पूरे राज्य में बच्चों का कट ऑफ ये जाता है कि छह सवाल दिए जाएंगे उनको, सिर्फ छह, सेवेंथ ग्रेड लेवल के, आठवीं से ग्यारहवीं को सेम पेपर, उसमें से अगर बच्चा तीन सवाल बना लेता है तीन घंटे में, तीन घंटे में तीन सवाल बना लेता है तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। मतलब एक घंटा देते हैं एक सवाल को बनाने के लिए, वो भी सेवेंथ लेवल का। अब तुम खूबसूरती महसूस कर पा रहे होगे इस एग्जामिनेशन का कि क्या पूछते होंगे, क्या सवाल बनाते होंगे कि उसमें नाइन्थ टेंथ का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं लगेगा। तुमको नाइन्थ टेंथ का जानने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ सेवेंथ लेवल पूछेंगे तुमसे, और ऐसा कुछ पूछेंगे जिसको एक सवाल को बनाने में तुमको एक घंटे लगेंगे। अब ये है बेटा खूबसूरती, और ये खूबसूरती ना, मतलब दीवाने होते हैं जो इस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करते हैं और इस एग्जामिनेशन को निकालते हैं। इनफैक्ट मैं तो ऐसा कहता हूं, जैसे मैं भी इस एग्जामिनेशन को दिया था अपने टाइम पे, हालांकि मेरे टाइम पे इतना पता नहीं था और इनफैक्ट उस वक्त टीचर नहीं होते थे। भाई इसके क्वेश्चंस देखो ना तो टीचरों के पसीने छूट जाते हैं। तो खैर मेरे टाइम पे तो किसी ने पढ़ाया भी नहीं था, बट लकीली या टचवुड ये कहो कि मैं अभी अपने बच्चों को पढ़ाता हूँ IOQM के बारे में, आरएमओ के बारे में, इनके सेशंस भी होते हैं। बहुत अच्छी बात यह है कि मैं जहाँ पे अभी हूँ कार्यरत vedantu में, यहाँ पे इसके लिए अलग से बैचेस बनते हैं। हम, हमने, हमारे पास टीचर्स हैं जो सिर्फ IOQM और ओलंपियाड बच्चों को पढ़ाते हैं। तो मुझे बहुत खुशी होती है क्योंकि जब बच्चा ऐसे किसी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करता है ना, तो इस एग्जामिनेशन में उसका सिलेक्शन हो चाहे नहीं हो, ये बहुत ही अलग मुद्दा है, लेकिन पढ़ाई के दौरान, इसके प्रिपरेशन के दौरान वो बच्चा इतना कुछ सीख जाता है कि उसको मैथमेटिक्स को देखने का या फिर उस सब्जेक्ट को देखने का पूरा का पूरा नजरिया बदल जाता है, पूरा का पूरा नजरिया। उसको लगने लगता है कि यार अगर ये सब्जेक्ट नहीं होता मेरे पास तो मेरी जीवन, मेरा जीवन अधूरा था। मुझे सच बता रहा हूं, आज मैं सिर्फ ये वीडियो के लिए नहीं बोल रहा हूं, ये मैं अपने दिल की बात तुम सबको कह रहा हूं। मुझे आज ये महसूस होता है कि अगर मैथमेटिक्स नहीं होता मेरे जीवन में तो पता नहीं मैं क्या कर रहा होता। शायद मैथमेटिक्स भगवान की बनाई सबसे ज्यादा प्यारी चीज है पूरे धरती पे।
मैथमेटिक्स से इतना प्यार है मुझे और उसका उसका बहुत बड़ा श्रेय जाता है ऐसे एग्जामिनेशंस को। मैंने IOQM भी दिया है, आईएसआई एग्जामिनेशन भी दिया है। आईएसआई के बारे में कभी आपको और बताऊंगा, अगर आपको जानने की इच्छा हो तो आप लिखिएगा all about ISI by Harsh sir, आपको मिलेगा वो वीडियो। तो ये वीडियो मतलब सॉरी ये वीडियो ये एग्जामिनेशन, इसका प्रिपरेशन करना ना अपने आप में बहुत बड़ा सौभाग्य है। सिलेक्शन होना नहीं होना वो तो बहुत ही दूर की बात है। और पता है इस साल मतलब हम बहुत सालों से बच्चों को प्रिपेयर करा रहे हैं इस एग्जामिनेशन के लिए। हमारा हर बार सपना रहता है कि यार हम बच्चों को ना कुछ ऐसे मुकाम पे लेके जाएं। आपको बता दूं इसके लेवल्स क्या क्या होते हैं। तो IOQM होता है, फिर आरएमओ होता है। तो IOQM में जो सेलेक्ट होते हैं वो आरएमओ देते हैं। आरएमओ में पूरे स्टेट में थर्टी बच्चा सेलेक्ट होता है। जो सेलेक्ट होगा वो इनमो देगा और इनमो देने के बाद INMO Indian National Mathematical Olympiad, इसमें जो बच्चा सेलेक्ट होगा वो कैंप में जाएगा, कैंप, ठीक है। तो अब अभी देखते चलो कैसे कैसे हो रहा है। सारे बच्चे ने IOQM लिखा, इसमें से बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए, उन्होंने आरएमओ दिया। आरएमओ में तीस बच्चे सेलेक्ट हुए, हर राज्य से तीस बच्चे सेलेक्ट होकर इनमो गए। इनमो में फिर यहां से तीस बच्चे सेलेक्ट हुए, वो कैंप में गए। फिर इस कैंप में से फिर छह बच्चे सेलेक्ट होते हैं। ये छह बच्चे कहां जाते हैं? IMO, international mathematical olympiad. ये लेवल देख पा रहे हो कितने लेवल से गुजर के इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड पहुंच रहे हैं। और हर साल किसी देश में, किसी दूसरे देश में या कई बार अपने देश में, किसी ना किसी देश में ये वेन्यू होता है और पूरे दुनिया भर से बच्चे वहां पे आते हैं और वो इस इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड में कॉम्पीट करते हैं। और जैसे जैसे ऊपर जाओगे ना वैसे वैसे कठिनाई का लेवल बढ़ता जाता है। जैसे इंडियन नेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड में बच्चों को वापस से तीन घंटे दिए जाते हैं, छह ही सवाल होते हैं, लेकिन इस बार दो सवाल भी बन जाते हैं तो बच्चे का सिलेक्शन होता है, समझ लो। तो ये खूबसूरती बढ़ते जाती है सवालों की और बड़ा मजा आता है प्रिपरेशन में, इसके पढ़ाई में, सॉल्यूशंस में अलग ही मजा आता है, क्योंकि नेक्स्ट लेवल की अलग दुनिया की चीजें पढ़ी जाती हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है ना कि बैचलर्स लेवल या पीएचडी लेवल का कुछ नहीं पढ़ाते हैं। सातवीं कक्षा, आठवीं कक्षा, छठी कक्षा, तुमको लगेगा अरे ये मेरे बाजू में, ये नेचुरल नंबर इतने सालों से मेरे बाजू में बैठा था, ये इसमें ऐसा भी होता है, ये भी पढ़ते हैं, ऐसा महसूस होगा। तो हर एक पल बड़ा एस्टॉनिशिंग सा लगता है, ठीक है। चलो अब मैं क्या बता रहा था कि इस एग्जामिनेशन के लिए हम लोग हर साल प्रिपेयर कराते हैं, बच्चों को बहुत शिद्दत से प्रिपेयर कराते हैं, because ये हमारे भी दिल के बड़े करीब है। तो जब हमने प्रिपेयर कराया तो इस साल हमें ये मिला, देखो क्या। तो इस साल अब ऐसा जैसे मैथमेटिक्स में है ना, ऐसा हर एक सब्जेक्ट में होता है, chemistry, physics, mathematics, bio, astronomy, सब जगह। तो हमने बच्चों को प्रिपेयर कराया और देखो हमने जब बच्चों को प्रिपेयर कराया तो ये पहला है two gold and two silver in INCHO, Indian National sorry International Chemistry Olympiad, ICHO. ICHO मतलब इंटरनेशनल केमिस्ट्री ओलंपियाड। इसमें हमारे दो बच्चे सेलेक्ट हुए, बच्चा वन, बच्चा टू, और ये दोनों बच्चा हमारा आईआईटी का भी टॉपर है, आईआईटी का टॉपर है, इस साल का आईआईटी का टॉपर ये दोनों बच्चा रहा है। इंटरनेशनल केमिस्ट्री ओलंपियाड में दोनों बच्चों ने सिल्वर लाया, ठीक है। अभी दूसरा, ये भारत का झंडा देख रहे हो, ये बाहर के देश में गए, भारत का झंडा, भारत भारत का नाम रोशन करे।
अब आते हैं physics olympiad, international physics olympiad. इसमें ये वाला बच्चा हमारा है, इस बच्चे को हमने पढ़ाया है, गोल्ड लेकर आया है ये बच्चा। तीन गोल्ड मिले और दो सिल्वर मिले भारत को, उसमें से इस एक बच्चे को हमने पढ़ाया है। सच बता रहे हैं एकदम कसम से, जिसकी कसम बोलो उसकी खा लें। फिर आते हैं इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड, इसमें इस बार हमें दो गोल्ड, दो सिल्वर, दो ब्रॉन्ज मिले हैं। और उसके बाद आता है चार gold in Indian international biology olympiad. तो बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सब में ओलंपियाड्स होते हैं और हम सब में बच्चों को प्रिपेयर कराते हैं। देखो <clears throat> six gold in IJSO, IJSO international junior science olympiad. Junior science मतलब छोटे ग्रेड वाले बच्चों के लिए होता है, समझ रहे हो? तो इसमें भी बच्चों को प्रिपेयर करा रहे हैं हम लोग। और देखो और, और आगे ये वाला बच्चा जो, जो मैंने अभी पीछे फोटो दिखाया कि भैया इस बच्चे को गोल्ड मिला फिजिक्स ओलंपियाड में, ये बच्ची और ये बच्चा, इन दोनों को सिल्वर मिला केमिस्ट्री ओलंपियाड में। और यही दोनों बच्चे इस साल आईआईटी भी फोड़े हैं भाई, मचा दिए हैं एकदम आईआईटी में। तो भाई और, और पता है इन बच्चों से जब बात किया, <clears throat> इनका जब इंटरव्यू लिया तो एक बात पता चली। इन बच्चों ने कहा कि हमने जब ओलंपियाड की तैयारी की ना, तो उसके बाद जब हमने आईआईटी का पेपर दिया तो हमें लगा पता नहीं मतलब हम इतना लो लेवल की चीजें क्यों पढ़ते हैं। म-, मतलब हमें पहली बार ये फील हो रहा था कि आईआईटी इतने लो लेवल के क्वेश्चंस क्यों पूछता है। तो दे देमसेल्फ सेड कि सर हमारा पूरा पर्सपेक्टिव बदल गया था, हमारे सोचने का तरीका बदल गया था, हम, हम, हमें ऐसा फील हो रहा था कि शायद हम इस दुनिया को बिलोंग ही नहीं करते। मैं बोला वाह यार, इतने छोटे बच्चे और ऐसे लेवल का सोच, समझ रहे हो? तो यार <clears throat> अब हमारा एम क्या है? अब हम एम कर रहे हैं कि भैया हमें वापस से भारत को हर एक सब्जेक्ट में, हर एक सब्जेक्ट में गोल्ड दिलाना है। That is our aim, that is our motto. और देखो हमने फिजिक्स में दिला दिया, केमिस्ट्री में दिला दिया, बट मैथमेटिक्स में अभी तक गोल्ड नहीं आया है। फ्रैंकली बताऊं तो अभी तक गोल्ड हम नहीं दिला पाए हैं, तो हमें गोल्ड दिलाना है भारत को, ये बात पक्की है। And hence we are aiming for this gold for 2024। यही हमारा मिशन बन गया है कि यार 2024 में हमें बच्चों को पढ़ाकर उनको गोल्ड दिलाना है इंडियन इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड में, ठीक है, ये है सपना। तो अब मैं आपको बता दूं कि डेट्स कैसे हैं। तो मैथमेटिकल ओलंपियाड में सबसे पहला राउंड IOQM होता है, Indian olympiad qualifier for mathematics. Qualifier में आप सेलेक्ट हो गए तो आप आरएमओ में जाओगे, रीजनल मैथमेटिकल ओलंपियाड, उसमें सेलेक्ट हो गए तो इनमो में जाओगे, इंडियन नेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड, उसमें हो गए तो कैंप, कैंप में हो गए तो इंटरनेशनल। लंबा सफर है लेकिन इसके फल भी उतने ही मीठे हैं, ठीक है। जिस भी स्टेज तक जाते हो वहां तक की जर्नी में तुमको बड़ा मजा आएगा। तो इसका रजिस्ट्रेशन 5 अगस्त को खत्म हो गया है। जिन्होंने नहीं किया है वो अगले साल कर लीजिएगा, बट जिन्होंने कर लिया है, देखिए एग्जामिनेशन 3 सितंबर को है, तो इसीलिए इसके लिए हम कोर्सेज निकाले हैं। अब एक बात आपको और बता दूं, बहुत बार बच्चे क्या होते हैं, ये सब सारे बच्चे करते हैं, तो अब मान लो बहुत सारा बच्चा इस वीडियो को शायद आज ही देख रहा है पहली बार, और वो सोच रहा है यार शिट यार सर ये डेट निकल गया, अब हम क्या करें। तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, वो इनरोल हो जाते हैं कि हाँ ठीक है सर हम इनरोल होते हैं, हमें सिर्फ पढ़ना है, just for the sake of study, पढ़ने के लिए कि देखें तो जरा ऐसा क्या पढ़ा देते हैं भाई, ऐसा क्या पढ़ना होता है।
वो इनरोल हो जाते हैं और ऑब्वियसली इनरोल होने के बाद मेरी गारंटी है, रिटर्न गारंटी है कि तुमको मजा नहीं, तुमको इश्क हो जाएगा, तुमको प्यार हो जाएगा, तुम मतलब तुम मतवाले हो जाओगे, तुम बोलोगे मैथमेटिक्स के अलावा कुछ है ही नहीं जीवन में। ये मेरी रिटर्न गारंटी है, मतलब वर्बल भी नहीं, मैं लिखित देने के लिए तैयार हूं कि तुम दीवाने हो जाओगे। ऐसा नहीं कि तुमको अच्छा लगने लगेगा, तुम पागल हो जाओगे इसके लिए। तो जब जब बच्चा दीवाना हो जाता है ना, फिर वो अगले साल वापस आता है और तब तक उसकी एक बार तैयारी हो चुकी होती है, दोबारा तैयारी करता है और वो फोड़ देता है, मचा देता है। ठीक है, तो ऐसा बहुत सारे बच्चे करते हैं। तो ये क्वालिफायर फॉर मैथमेटिक्स है। ऐसे ही जैसे मैंने बताया आईएनजेएसओ, तो जूनियर साइंस ओलंपियाड में होता है national science examination in junior sciences, physics में होता है NSEP national science examination in physics, वैसा ही केमिस्ट्री में, वैसे ही बायोलॉजी में। इन सारे लोगों का डेट बचा हुआ है, इन सारे एग्जामिनेशंस का डेट बचा हुआ है चौदह सितंबर। ठीक है, चौदह सितंबर लास्ट डेट है, छब्बीस नवंबर को इनका पेपर है। तो जो बच्चे ओलंपियाड को एम कर रहे हैं या नहीं भी एम कर रहे हैं, तो मैं कहता हूं ये एम करना चाहिए, एक बार इसका प्रिपरेशन जरूर करो, मजा आ जाएगा। सच बता रहा हूं, मेरी मेरी कसम, मतलब तुम जिसकी कसम बोलो मैं उसकी कसम खा लूं, तुमको लिटरली मजा आ जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। तो ये सारे ग्रेड्स वाले बच्चों के लिए है, आठवीं से ग्यारहवीं वाले बच्चे एक लेवल, और बारहवीं वालों के लिए भी अलाउड होता है, लेकिन हम लोग प्रिपेयर इसलिए नहीं करवा रहे हैं क्योंकि देखो बारहवीं में होता क्या है, बच्चा जे डबल ई के लेके बहुत ज्यादा परेशान रहता है, सीरियस रहता है और बोर्ड्स भी रहते हैं। और कई बार हमने देखा है कि यार बारहवीं में बच्चा ओलंपियाड प्रिपेयर करने के चक्कर में अपने बोर्ड के साथ गूफ अप कर गया, तो इसलिए वो नहीं होना चाहिए। Hence eighth to eleventh, twelfth वाले स्टूडेंट्स को हम सजेस्ट नहीं करते हैं कि आप ओलंपियाड की तैयारी कीजिए, बिकॉज अब टाइम निकल गया है। ठीक है, अब ध्यान दीजिए, हम IOQM में दो चीजें ऑफर कर रहे हैं आपको। पहला तो पढ़ाना, जिसका हमने नाम रखा है IOQM कैंप। इसमें हम आपको सात अगस्त से क्लासेस शुरू हो रही हैं और हर रोज पढ़ाएंगे। ठीक है, कैसे पढ़ाएंगे, क्या पढ़ाएंगे, उसका शेड्यूल क्या होगा वो अभी दिखाता हूँ। और हमने दूसरी चीज लॉन्च की है IOQM की बुक। तो IOQM की बुक आपको अमेजॉन पे मिल जाएगी। आप जैसे ही लिखेंगे vedantu IOQM बुक, तो आपको vedantu IOQM के बुक के नाम से आपको एक किताब दिख जाएगी। बहुत सारे बच्चे खुद से प्रिपेयर करना चाहते हैं या फिर बुक देखना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। जो बच्चा पढ़ना चाहता है कि भैया vedantu के टीचर से पढ़ना है, हर्ष सर ने बोला है इतना बढ़िया पढ़ाते हैं, कैसा पढ़ाते हैं देखें जरा, तो अगर आपको वैसा पढ़ना है तो IOQM कैंप में क्या-क्या होने वाला है, ये तीन टीचर्स पढ़ाएंगे। ये तीन अपने फील्ड के सबसे धुरंधर टीचर्स हैं, क्योंकि सालों से इन्होंने बच्चों को IOQM नहीं IMO तक भेजा है, IMO international mathematical olympiad, और वहां से बहुत सारे मेडल्स भी लाए हैं। तो ये तीनों teacher they are expert in their field, master, master of masters ऐसा कह सकते हो। ठीक है, तो डेली सेशन होगा, कब कब होगा? रात को नौ से साढ़े दस होगा। थोड़ा सा टाइमिंग ऑड है क्योंकि बाकी टाइम पे बच्चा अपने कोचिंग में रहता है और हम कह भी नहीं रहे उस बच्चे को अपना कोचिंग छोड़ दो सिर्फ IOQM के लिए, तो हमने टाइमिंग ऐसा दिया है कि तुम सब कुछ मैनेज कर लो। तो नौ से साढ़े दस हर रोज रात को होगा। पंद्रह प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस, एक सेशन में हम पंद्रह क्वेश्चंस कराएंगे।
डेढ़ घंटे में सिर्फ पंद्रह सवाल, लेकिन उस पंद्रह सवाल में हर एक सवाल में इतना रस होगा कि तुमको आनंद आ जाएगा, तुमको तृप्ति मिल जाएगी, ठीक है। और दस टेस्ट हम लेंगे आपसे इसी पढ़ाने के बीच में, ताकि आपका ओवरऑल रिवीजन, आपका प्रैक्टिस बहुत बढ़िया हो पाए। और इस पूरे चीज का शेड्यूल हमने यहाँ दे दिया है। जैसे सात अगस्त से शुरू होगा तो सात, आठ, नौ, दस ऐसा करके पूरा, हर रोज नौ से साढ़े दस। नंबर थ्योरी दो मार्कर, सबसे पहला सेशन नंबर थ्योरी होगा, दूसरा ज्योमेट्री, फिर अलजेब्रा, फिर टेस्ट, फिर कॉम्बिनेटोरिक्स पढ़ाया जाएगा। ऐसे करके सारे टॉपिक्स के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। ये पूरा शेड्यूल मैंने आपको यहाँ पे दे दिया। और इस शेड्यूल के बाद ये रही प्राइस। तो प्राइस क्या है, ये सारे बच्चों को सिर्फ हजार रुपए में दिया जा रहा है। तो देखो हजार रुपए में क्यों, एक्चुअली में ये कोर्सेज का प्राइसेस बहुत हाई होता है। क्यों हाई होता है? सिंपल सी बात है यार, एक ऐसी चीज पढ़ानी है मुझे जो इतना कठिन है, इतना कठिन है कि तीन घंटे में बच्चों को सिर्फ तीन सवाल सॉल्व करना है। तो तुम सोच सकते हो किस लेवल के सवाल आएंगे। अब इतनी कठिन चीज मेरे को नहीं बनानी है, मेरे को बनानी होती तब भी फिर ठीक है, मेरे को ऐसा तुमको पढ़ाना है कि तुम बना लो इतना कठिन सवाल। तो तुम सोच लो कि भाई जो टीचर आपको पढ़ा रहा है उस टीचर का लेवल क्या होगा, और जैसे जैसे टीचर का नॉलेज और लेवल बढ़ता है तो वैसे वैसे उस टीचर का क्या बढ़ता है, समझ ही गए होगे। तो हेंस वन थाउजेंड रुपीज में ऐसा बैच डालना बिल्कुल प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, बट हम फिर भी कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यार हम मतलब बेसिकली vedantu में सारे लोग, हम लोग ओलंपियाड्स के लिए कुछ ज्यादा ही दीवाने से हैं। हमें ऐसा लगता है कि नहीं यार, बच्चा अगर ओलंपियाड कर गया ना उसका जीवन सुधर जाएगा, मतलब संवर जाएगा जीवन। वो कभी अपने जीवन में ना कभी उसको ये नहीं डर लगेगा कि मैं बेरोजगार हो गया तो, मेरे को नौकरी नहीं मिली तो, मेरे को आ, मैं लाइफ में सेटल नहीं हुआ तो, वो, वो इस सब डर से नेक्स्ट प्लेन पे चला जाएगा। वो मतलब अलग लेवल, मैं शब्दों में बयान नहीं कर पा रहा हूं यार। तो ओलंपियाड हमारे दिल के बहुत करीब है, इसीलिए the price point is pretty low, although this does not make a sense कि इतने सस्ते में पढ़ाएं, बट हमें पढ़ाना है, बस पढ़ाना है कि यार तुम आओ, हम तुमको पढ़ाएंगे। हम तो, हमारा तो बस इच्छा है कि हम गोल्ड लेकर आ जाए इंडिया के लिए, तुम्हारे थ्रू ही वो सपना पूरा हो सकता है। तो तुम बस आओ, इसको ज्वाइन कर लो। इसके लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाके आप कोर्स परचेज कर सकते हैं, ठीक है। सो बस, और देखो ये बच्चों के कुछ कुछ फीडबैक हमने लगा दिए हैं यहाँ पे कि यार बच्चों, बच्चे कितने खुश हैं इन सेशंस को करने के बाद। तुम चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर या पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हो, मजा आएगा, काफी मजा आएगा, बहुत मोटिवेशनल है तुमको, मतलब काफी इससे समझ आएगा कि भैया बच्चे क्या कह रहे हैं, उनका क्या सोचना है इस कोर्स के बारे में और इसमें पढ़ने के बारे में। अब ये रही दूसरी चीज, तो हमने बता दिया IOQM camp. दूसरी चीज है IOQM की किताब। तो कई ऐसे बच्चे होते हैं, अब जैसे जो कैंप में ज्वाइन करेंगे वो लोग भी खरीदते हैं, जो लोग कैंप में नहीं ज्वाइन कर रहे हैं, खुद से पढ़ रहे हैं, वो भी खरीदते हैं। तो किताब पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन, मतलब एक अच्छी खासी मोटी किताब है और इसमें सारे ओलंपियाड के क्वेश्चंस, उनका सोल्यूशन कैसे होगा, सोचना कैसे है, तो this is a complete olympiad book. तो ये हमने vedantu ने रिलीज किया है। और अब इसमें, इसमें क्या-क्या मिलेगा, तो आपको पूरा का पूरा जो 10 चैप्टर है, जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे ioqm के सवाल आते हैं, थ्योरी, रिजल्ट, प्रॉपर्टीज, प्रूफ, सब कुछ, end of the chapter exercise, practice problems, ढाई हजार से ज्यादा क्वेश्चंस डिस्कस किए गए हैं, 2500 से ज्यादा हाई क्वालिटी क्वेश्चंस डिस्कस किए गए हैं। तो ये अपने आप में बहुत ही बढ़िया बड़ी सी चीज है, आप इसको जरूर रखिए अपने पास, मतलब for the sake of knowledge, for the sake of excitement होना चाहिए आपके लिए, ठीक है। 1300 रुपए का किताब है ये, बट अभी अमेजोन पे शायद कुछ डिस्काउंट वगैरह चल रहा है तो 900 रुपये में मिल रहा है, तो you can go and take this benefit जब तक अमेजोन पे जो भी चल रहा है। तो 1300 की किताब है, ये 900 रुपये में आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके लिए भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, फाइन। तो बस अब मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, तो mathematics olympiad coming soon, aptitude and brain builder courses for mathematics olympiad. तो ये बहुत सारे बच्चे हमसे डिमांड कर रहे थे कि सर हम ओलंपियाड जैसा इतना टफ चीज़ तो अभी नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ ऐसा हाई लेवल अच्छा ओलम मतलब आ, कुछ करना है, तो उनके लिए aptitude and brain builder courses हम जल्दी लेकर आएंगे। तो मैं आपको इसी चैनल पे अपडेट रखूंगा, आप चैनल पे सब्सक्राइब रहिएगा ताकि ऐसा कोई भी अपडेट आपसे छूटे ना, ठीक है। चलिए जी, तो that was all people, mission gold in olympiads, और मिलके मचाते हैं। और ये वीडियो आप अपने उन दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जिनको आपको लगे कि उस बच्चे को इसकी ज़रूरत है, या आपके जो दोस्त बहुत अच्छे हैं ओलंपियाड में जाना चाहते हैं, या जो भी कोई ऐसा इंसान है जिसको अपने किसी सब्जेक्ट में मन लगाना है, मैथ्स में, फिजिक्स में, तो वो उसका ओलंपियाड का कोर्स ज्वाइन कर ले, मन लग जाएगा, ये बात तो गारंटी है, ठीक है। तो that was all for this session people, see you all in the next session. तब तक के लिए take care, bye bye, good night.